हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप लोग। तो जैसा कि हम pharmacokinetics के अंतर्गत एब्जॉर्प्शन के बारे में पहले पढ़ चुके हैं, जो कि आप previous video में देख सकते हैं। तो अब हम बात करेंगे pharmacokinetics, जिसमें study of A D M E. तो अब हम पढ़ेंगे ए के बारे में कंप्लीट कर चुके हैं, तो अब पढ़ेंगे डी के बारे में, मीन्स distribution. तो distribution का मतलब आप हिंदी में भी जान सकते हैं कि distribution मीन्स होता है बांटना, मीन्स डिफरेंट डिफरेंट लोगों के बीच में या डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गन्स को, यहाँ पे हम ऑर्गन्स को डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गन्स को ड्रग्स बांटेंगे। तो ही जब हमारा जो ड्रग्स एब्जॉर्ब हो जाता है ब्लड स्ट्रीम में, तो उसके बाद हम डिफरेंट टिश्यू को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। और ये जो distribution होता है वो कंसंट्रेशन ग्रेडियंट के अकॉर्डिंग होता है, मीन्स प्लाज्मा टू टिश्यू जाता है। और ये जो ग्रेडियंट होता है मीन्स हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की ओर जाता है। तो अब बात आती है कि जो distribution होता है वो आखिर किन किन फैक्टर पे डिपेंड करता है। तो इसमें मोस्ट इम्पॉर्टेंट फैक्टर होता है आपका लिपिड सॉल्युबिलिटी। लिपिड सॉल्युबिलिटी, जो लिपिड सोल्यूबल ड्रग्स होता है वो उसका distribution हाई होता है और वाटर सोल्यूबल ड्रग्स का distribution लो होता है। और दूसरा इसमें फैक्टर आता है plasma protein binding. तो plasma protein binding का मतलब क्या होता है, तो पहले इसको हम समझ लेते हैं। तो जैसे ये जो हमारा ब्लड वेसल्स में सपोज ये प्लाज्मा हुआ प्रोटीन, जिसमें कि ड्रग्स हमारा आकर बाइंड हुआ, तो कहने का मतलब ये हो जाता है कि जो भी ड्रग्स हमारे प्लाज्मा प्रोटीन से आकर बाइंड हो जाते हैं उनका साइज बड़ा हो जाता है। और ये साइज बड़ा होने की वजह से ये जो हमारे ब्लड वेसल्स का जो कैपिलरी होता है उसके थ्रू ये क्रॉस नहीं कर पाते हैं, मीन्स इनका distribution जो होगा वो लो हो जाएगा। मीन्स जिसका भी हाई plasma प्रोटीन बाइंडिंग होगा उसका distribution लो होगा। तो बात आती है कि distribution जो होता है वो कौन से ड्रग्स का होता है। तो distribution उस ड्रग्स का होता है जो प्लाज्मा प्रोटीन से बाउंड नहीं होते हैं, मतलब फ्री फॉर्म में होते हैं। तो जो भी ड्रग्स फ्री फॉर्म में होंगे उन्हीं का distribution होता है। तो आगे देखते हैं कि कौन से ड्रग्स किस प्रोटीन से बाइंड होते हैं। तो जो एसिडिक ड्रग्स होते हैं, जो एसिडिक ड्रग्स होते हैं वो एल्बुमिन प्रोटीन से बाइंड होते हैं, और जो बेसिक ड्रग्स होते हैं वो अल्फा वन एसिड ग्लाइकोप्रोटीन से बाइंड होते हैं। मीन्स ए फोर एसिड और ए फोर एल्बुमिन, मीन्स इसको हम मेनेमोनिक्स से याद रख सकते हैं। और बेसिक जो होता है वो एसिडिक से बाइंड होता है, तो इसको हम इस तरह से भी याद रख सकते हैं। तो अब बात आती है कि जो डिफरेंट ड्रग्स होता है उसका जो बाइंडिंग परसेंटेज होता है वो भी डिफरेंट डिफरेंट होता है।
तो ये जो डिफरेंट बाइंडिंग परसेंटेज होता है, तो फिर आखिर जो ये हम प्लाज्मा प्रोटीन बाइंडिंग पढ़ रहे हैं इसका क्लिनिकल इम्पोर्टेंस क्या है हमारे फार्माकोलॉजी में, क्लिनिकल इम्पोर्टेंस के बारे में इसका हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले इसके हम देखते हैं distribution में कि जो भी ब्लड ड्रग्स जो प्लाज्मा प्रोटीन से बाइंड होते हैं उसका distribution कैसा होगा। तो जिस जो भी ड्रग्स प्लाज्मा प्रोटीन से बाइंड होंगे उसका distribution कम होगा। और उसके बाद आते हैं इसके ड्यूरेशन पे कि जो भी ड्रग्स प्लाज्मा प्रोटीन से बाइंड होते हैं उसका ड्यूरेशन ऑफ एक्शन कैसा होता है। तो इसका ड्यूरेशन ऑफ एक्शन होता है कि जो प्लाज्मा प्रोटीन से बाइंड होंगे उनका ड्यूरेशन ऑफ एक्शन जो होता है वो बढ़ जाता है। ये क्यों बढ़ता है? क्योंकि जो प्लाज्मा प्रोटीन से जो भी ड्रग्स बाइंड होते हैं वो फिर एक स्टोरेज साइट की तरह एक्ट करते हैं। मीन्स जब ड्रग्स का ज़रूरत पड़ता है तो उस साइट से वो फिर रिलीज होते हैं। और इसके बाद फिर पढ़ते हैं कि डिस्प्लेसमेंट इंटरेक्शन पे क्या होता है। तो प्लाज्मा प्रोटीन साइट का जो एल्बुमिन होता है पर एल्बुमिन होता है और एसिड ग्लाइकोप्रोटीन जो होता है वो नॉन स्पेसिफिक होता है। तो पहले हम समझ लेते हैं कि जो डिस्प्लेसमेंट इंटरेक्शन है वो क्या है। तो इसमें हम देखते हैं कि सपोज हम वारफरिन का हंड्रेड मॉलिक्यूल्स लेते हैं जिसका कि बहुत हाई होता है प्लाज्मा प्रोटीन बाइंडिंग, मीन्स 99% इसका प्लाज्मा प्रोटीन बाइंडिंग होता है। तो वन परसेंट या फिर वन मॉलिक्यूल जो है वो फ्री हुआ हमारा एक्शन प्रोड्यूस करने के लिए। और ये जो वारफरिन जो हम दे रहे हैं तो उस पर्सन को इन्फेक्शन डेवलप हो गया और उसको ट्रीट करने के लिए हम स्टार्ट करते हैं सल्फोनामाइड को। तो सल्फोनामाइड का भी जो होता है बहुत high plasma protein binding tendency होता है और ये जो होता है उसी साइट पे एक्ट करता है जिस साइट पे वारफरिन एक्ट किए हुए है पहले से। तो अब क्या होता है कि ये दोनों के बीच में मीन सल्फोनामाइड और वारफरिन के बीच में कंपटीशन होता है फॉर सेम प्लेस के लिए। तो अब बात आती है कि जिस भी ड्रग्स का plasma protein binding tendency high होगा वो अपने से कम प्लाज्मा प्रोटीन बाइंडिंग टेंडेंसी वाले को वहाँ से डिस्प्लेस कर देंगे। तो यहाँ से जब सल्फोनामाइड वारफोरिन को डिस्प्लेस करता है तो सल्फोनामाइड को डिस्प्लेस करने पे वारफोरिन आ जाता है हमारा ब्लड स्ट्रीम में, और ब्लड स्ट्रीम में आने से यहाँ पे क्या होता है कि वारफोरिन टॉक्सिसिटी होता है। और यही जो वारफोरिन का जो डिस्प्लेसमेंट हुआ इसी को हम बोलते हैं डिस्प्लेसमेंट इंटरेक्शन। है डायलिसिस पे। तो डायलिसिस में क्या होता है कि if drugs have high plasma protein binding then dialysis can't be done. और डायलिसिस में जो होता है हम उस ड्रग्स को रिमूव करते हैं जो कि सफिशिएंट कंसंट्रेशन में प्लाज्मा में फ्री होता है और जिसका जो होता है कि volume of distribution कम होता है। मीन्स जिस भी ड्रग्स का volume of distribution हाई होगा उस ड्रग्स को रिमूव करना बाय डायलिसिस बहुत ही डिफ़िकल्ट होगा। और बोला और आगे देखते हैं ये बात कि डायलिसिस आखिर होता कौन से ड्रग्स का है। तो डायलिसिस हम उस ड्रग्स का कर सकते हैं जिसका कि volume of distribution लो हो और plasma protein binding भी लो हो, तब हम उस ड्रग्स को इजीली डायलिसिस कर सकते हैं। जैसे कि इसमें एक आता है आपका ड्रग्स सैलिसाइलेट। तो उसके बाद हम देखते हैं कि डायलिसिस एंड ड्रग पॉइजनिंग, जो कि प्लाज्मा प्रोटीन बाइंडिंग के बाद हम देखते हैं एक अलग फैक्टर है डायलिसिस एंड ड्रग्स पॉइजनिंग। तो ड्रग्स पॉइजनिंग में आखिर हम क्या करते हैं, तो ड्रग्स पॉइजनिंग जब होता है तो इसमें सबसे मेन चीज़ होता यह है कि हमको मेंटेन करता है ना पर, करना पड़ता है A B C. A B C को अगर मेंटेन कर लिए तो पॉइजनिंग को आप इजीली कंट्रोल कर सकते हैं। तो ए बी सी का मतलब क्या होता है, तो ए बी सी का मतलब होता है airway patency, breathing and circulation. Means आपको मेंटेन करना है एयरवे पोटेंसी को, ब्रीदिंग को एंड सर्कुलेशन को। और अगर पॉइजनिंग हो जाता है तब हम क्या करेंगे, कोई उस पर्सन को डिकॉन्टामिनेशन करेंगे। अगर जल्दी से जल्दी मिस एज पॉसिबल उसका डिकॉन्टामिनेशन करेंगे। तो डिकॉन्टामिनेशन में हम क्या करते हैं कि एक्टिवेटेड चारकोल देते हैं। तो उसके बाद बात आती है <clears throat> कि कुछ ड्रग्स जो होता है उसका एंटीडोट अवेलेबल होता है तो हम उसका एंटीडोट देके उस पॉइजनिंग को ख़त्म करते हैं। लेकिन बहुत सारे ऐसे ड्रग्स होते हैं जिनका एंटीडोट्स अवेलेबल नहीं है, तो उस स्थिति में हम केवल डायलिसिस से ही उस ड्रग्स के पॉइजनिंग को कम कर सकते हैं, मीन्स हटा सकते हैं। तो अब आती है कि बात कि डायलिसिस जो होता है वह आखिर इफेक्टिव होता है कौन से ड्रग्स में। तो जो ड्रग्स प्लाज्मा में स्टे करते हैं उस ड्रग्स का हम डायलिसिस कर सकते हैं, क्योंकि जो भी डायलिसिस होता है उसमें हम प्लाज्मा को फिल्टर करते हैं, प्रोटीन को नहीं, क्योंकि अगर हम प्रोटीन को फिल्टर करेंगे तो प्रोटीन की कमी हो जाएगी हमारी बॉडी में।
तो अब बात आती है कि जो <clears throat> हमारा डायलिसिस है वो डायलिसिस इफ़ेक्टिव होता है कौन-कौन से ड्रग्स पे, मीन्स इफ़ेक्टिव होने के लिए आखिर क्या होता है, हम किस ड्रग्स का डायलिसिस कर सकते हैं। तो हम उस ड्रग्स के पॉइजनिंग का डायलिसिस कर सकते हैं जिसका volume of distribution लो हो और plasma protein binding भी लो हो। तो अब बात आती है कि हम कौन-कौन से ड्रग्स का डायलिसिस कर सकते हैं, कौन से ड्रग्स का के पॉइजनिंग का डायलिसिस कर सकते हैं और कौन से ड्रग्स का के पॉइजनिंग का डायलिसिस नहीं कर सकते हैं। तो इसको हम एक मेनेमोनिक्स से पढ़ते हैं। तो मान लिया जाए कि हमारे एरिया के हैं एमएलए सर, उनका किसी भी ड्रग से उनको पॉइजनिंग हो गया, तो इतना तो कंफर्म है कि अगर उनको पॉइजनिंग हुआ है तो उनका ट्रीटमेंट भी होगा ही होगा, चाहे जो भी खर्चा करना पड़े। तो उसमें हम याद रख सकते हैं एम एल ए, मीन्स जो एम एल ए सर को जो पॉइजनिंग हुआ उसका हम ट्रीटमेंट कर सकते हैं। तो एम फोर हो गया methanol, L for lithium and A for aspirin. Means ये सब ड्रग्स से जो अगर पॉइजनिंग होता है तो इसका हम डायलिसिस कर सकते हैं, मीन्स इसमें डायलिसिस पॉसिबल है। और अब बात आती है कि डायलिसिस आखिर पॉसिबल किसमें नहीं है। तो इसमें हम सिंपली याद रख सकते हैं कि avoid dialysis, means A for amphetamine, V for verapamil, O for opioid and organophosphate, I for imipramine, D for digoxin and D dialysis for diazepam. And इसमें मोस्ट ऑफ the benzodiazepine होते हैं जिसका कि हम डायलिसिस इफेक्टिवली नहीं कर सकते हैं। तो अब आते हैं नेक्स्ट factor affecting distribution, जो कि है volume of distribution. तो volume of distribution का मतलब होता है amount given by IV by plasma concentration. तो इसको हम एक देख लेते हैं एग्जाम्पल से। तो एक हम पाँच लीटर का बीकर लेते हैं, फाइव लीटर का, जिसमें कि हम हंड्रेड एम जी ड्रग्स देते हैं। तो ये जो ड्रग्स है ये पूरा का पूरा प्लाज्मा में ही रहता है, मीन्स किसी भी तरह का distribution इस ड्रग्स का नहीं होता है किसी भी ऑर्गन में या टिश्यू में। तो इसका हम पहले प्लाज्मा कंसंट्रेशन निकालते हैं। तो प्लाज्मा कंसंट्रेशन हो जाएगा amount by amount per litre, means हो गया कि hundred by five means twenty milligram per litre. तो अब volume of distribution इसका निकालते हैं, means amount given by IV that is hundred milligram by plasma concentration that is twenty milligram per litre that is five litre.
तो अब एक और एग्जांपल लेते हैं जिसमें कि हम 5 लीटर का बीकर लेते हैं और उसमें भी 100 एम जी ड्रग्स का देते हैं। तो इसमें हमारे कुछ ऑर्गन हुए जैसे लीवर, किडनी वगैरह जो हैं हमारे बॉडी में, उसमें एब्जॉर्ब हो गया ड्रग्स, 50 मॉलिक्यूल्स एब्जॉर्ब हो गया, मीन्स 50 मिलीग्राम एब्जॉर्ब हो गया, तो बच गया हमारा 50। मीन्स प्लाज्मा में जो फ्री फॉर्म में रहा वो 50% ही इसका रहा, तो उसका प्लाज्मा कंसंट्रेशन हो जाएगा 50 by 5, that is 10 milligram per litre. तो इसका volume of distribution होगा amount given by IV that is 100 milligram by plasma concentration, means 10 litre volume of distribution. तो इसका मतलब आखिर क्या होता है, जो plasma concentration and volume of distribution जो हुआ, इसका मतलब क्या यहाँ पे आ रहा है, जिस भी ड्रग्स का volume of distribution ज़्यादा होगा उसका distribution ज़्यादा होगा। मीन्स इस ड्रग्स का जो कि ए केस ए में जो हम लिए, इसका volume of distribution 5 लीटर है, जो कि ये पूरा का पूरा इस प्लाज्मा में ही अवेलेबल है। मीन्स किसी भी तरह का इसका कोई भी distribution नहीं हुआ, जबकि ऐसा होता नहीं है हमारे बॉडी में, जो कि 100% कोई आइडियल नहीं होता है। जब जैसा कि हम जान रहे हैं कि हमारे बॉडी में ऑर्गन वगैरह भी होते हैं, तो इसमें जो भी ड्रग्स हमारे बॉडी के ऑर्गन या टिश्यू में डिस्ट्रीब्यूट हुए, मीन्स जिसका भी volume of distribution ज़्यादा हुआ उसमें ड्रग्स का distribution ज़्यादा होगा। तो एक और एग्जांपल ले लेते हैं जिसमें कि होता है कि केस थ्री लेते हैं जिसमें 100 मिलीग्राम हम ड्रग्स का देते हैं। एक बीकर है जिसका कंसंट्रेशन 5 लीटर है और इसमें एक बड़ा सा कोई ऑर्गन है जिसमें distribution ड्रग्स का ज़्यादा होता है, मीन्स 90% इसमें ड्रग्स डिस्ट्रीब्यूट हो गया। तो यहाँ पे जो अवेलेबल फ्री फॉर्म में हुआ प्लाज्मा कंसंट्रेशन में वो 10 मॉलिक्यूल हुआ, तो इसका प्लाज्मा कंसंट्रेशन हो जाएगा distributed per litre, means 10 by 5 that is 2 milligram per litre plasma concentration. तो इसका volume of distribution हो जाएगा amount given by IV route that is 100 milligram by plasma concentration, means 50 litre इसका volume of distribution हो गया। तो यहाँ से अब क्लियर होता है कि जिस भी ड्रग्स का volume of distribution जितना ज़्यादा होगा उसका टिश्यू या ऑर्गन में distribution उतना ही ज़्यादा होगा। जैसे कि हम एक एग्जांपल ले लेते हैं क्लोरोक्वीन की, जिसको कि हम मलेरिया में यूज करते हैं। इसका volume of distribution बहुत ज़्यादा होता है, मीन्स मोर देन 1300 लीटर।
तो अब आगे इसके देखते हैं कि और कौन-कौन से फैक्टर हैं जो distribution को अफेक्ट करते हैं। तो एक और फैक्टर है ब्लड फ्लो। मीन्स जिस भी ऑर्गन में या टिश्यू में ब्लड का फ्लो ज़्यादा होगा वहाँ पे बेशक सी बात है कि जो भी ड्रग्स होगा उस ब्लड स्ट्रीम में या ब्लड वेसल्स में उसका distribution भी ज़्यादा होगा। Means blood flow greater means distribution greater and blood flow lower means distribution lower. तो जैसा कि हम जानते हैं कि हमारा ब्रेन, लीवर, किडनी में ब्लड का जो फ्लो होता है वो बहुत ज़्यादा होता है as compare to a skeletal muscle, adipose tissue. तो ब्लड, ब्रेन, लीवर, किडनी में distribution जो होगा ड्रग्स का वो ज़्यादा होगा skeletal muscle and adipose tissue के। जैसे कि आप थियोपेंटल सोडियम जो है एक एनेस्थेटिक है, उसका एग्जाम्पल ले सकते हैं। तो अब एक और बात आते हैं, नेक्स्ट टर्म है जो कि एक ये फैक्टर अफेक्टिंग नहीं है, ये एक टर्म है redistribution. तो redistribution आखिर किसको बोलते हैं? redistribution का मतलब होता है, अगर इसको हम अलग-अलग करते हैं तो री मीन्स दोबारा और distribution मीन्स बांटना। तो दोबारा बांटना, तो दोबारा हम आखिर किसी भी चीज़ को कब बांट सकते हैं, कब किसी और को दे सकते हैं? जो चीज़ हमें किसी से मिला है वो हम किसी और को कब दे सकते हैं? जब वो मेरे पास ज़्यादा हो तभी ना। तो जैसे ये मान लिया जाए कि हमारा ड्रग्स है, तो ये इसका distribution पहले ब्रेन, हार्ट, किडनी वगैरह में हुआ और इसका परफ्यूज जो होता है, परफ्यूजन जो होता है ड्रग्स का, इसमें ज़्यादा होता है, जिसके वजह से इसमें distribution हुआ। और इसमें ज़्यादा होने के वजह से पुनः इसका distribution होता है मसल्स टिश्यू में और फैट टिश्यू में। मीन्स इसमें ज़्यादा हुआ तो फिर ये डिस्ट्रीब्यूट हुआ, मीन्स यहाँ पे हो जाएगा redistribution, मीन्स दोबारा इस ड्रग्स का distribution. तो एट लास्ट हम देख लेते हैं कि जो हमारा ड्रग्स होता है वो डिफरेंट डिफरेंट टिश्यू से उसका एफिनिटी कैसा होता है। मीन्स जो एडिपोज टिश्यू होता है उससे बाइंड होते हैं बेंजोडाइजोपिन, मसल्स टिश्यू जो होते हैं हमारे उससे बाइंड होते हैं इमेटिन, और जो हमारे रेटिना है उससे बाइंड होते हैं क्लोरोक्विन, जो कि मलेरिया, एंटी मलेरियल ड्रग्स है, और जो हमारा थायराइड ग्लैंड है उससे बाइंड होते हैं आयोडीन। तो अब हम देख चुके हैं कि हमारा जो distribution है वो उसको हम ख़त्म कर चुके हैं। तो अब नेक्स्ट टॉपिक में हम देखेंगे मेटाबॉलिज्म के बारे में। तो।
Please like and subscribe my channel. Thanks for watching.